Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों मैं हूं namrata और आप सब कैसे हो बताना ज़रूर दोस्तों। और दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं mehndi. और ये जो mehndi है ना, इसका ब्लॉग काफ़ी टाइम से नहीं आया। बहुत सारे लोगों का मेरे से रिक्वेस्ट था कि मैम प्लीज़ mehndi का एक वीडियो डालिए। तो आप देख सकते हो मेरे बालों में बहुत सारा तेल है क्योंकि मैंने mehndi अप्लाई करी थी आज। तो mehndi लगाने के बाद बहुत सारे लोगों की एक शिकायत थी कि mehndi में जो रेड कलर है वो उन्हें नहीं चाहिए और वो चाहते हैं उनके जो ग्रे हेयर हैं वो ब्राउन या थोड़ा सा ब्लैक में आए, पर रेडनेस नहीं चाहिए। तो रेडनेस मुझे भी नहीं चाहिए होती कि क्योंकि मेरे जो ग्रे हेयर हैं मुझे भी उनमें mehndi वाला कलर नहीं चाहिए। तो, तो मैंने कहा कुछ करते हैं, नया करते हैं और कुछ ऐसा करते हैं जिससे आपके बालों को नेचुरल कंडीशनर भी मिले, कलर भी मिले और आपको कोई भी हेयर डाई इस्तेमाल ना करना पड़े। तो आज मैं आपके साथ जो mehndi का जो छोटा सा वीडियो लेकर आई हूँ उसमें मैंने कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स एक दो ऐसे ऐड किए हैं जिससे आपके बालों में जो mehndi लगाने के बाद रेड कलर आता है वो रेड कलर ना आकर ब्राउन या ब्लैक कलर आएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे हम ये वाली mehndi अप्लाई करेंगे, mehndi को कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, वो सब मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी दोस्तों। बट उसके पहले प्लीज़ एक बार पूरे पूरे वीडियो के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर लेना। अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना और कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना कि आपको ये वाला वीडियो कैसा लगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरे बाल जो ग्रे थे और ग्रे से मैंने जब mehndi लगाई तो उसका कलर ब्राउन कलर आया। तो ये कैसे आता है चलिए वो देखते हैं हम अपने इस वीडियो में। यहाँ पर मैंने जो mehndi ली है ये नेचुरल mehndi है। आप कई सारे ब्रांड की mehndi आती है मार्केट में, नेचुरल वाली आप वो ले सकते हो। इसके साथ मैंने आज जो दूसरा पाउडर इस्तेमाल किया है वो है मेरा आंवला पाउडर। आप सभी इस पाउडर से वाकिफ़ हो। अगर आपको मार्केट में पिसा हुआ नहीं चाहिए तो आप घर पर ही इसे बाज़ार से खड़ा खरीद कर ला सकते हो और पीस सकते हो। तो ये देखिए ये दो इंग्रेडिएंट्स हैं जो ख़ास हैं। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिए एक लोहे की कढ़ाई, क्योंकि जो लोहे की कढ़ाई होती है ना उसमें mehndi का अच्छा कलर आता है, कलर जो होता है वो ब्लैक भी हो जाता है। तो यहाँ पर करीब मैंने एक कप के करीब मैंने यहाँ पर अपनी नेचुरल वाली ग्रीन mehndi ली है। और आप कोशिश करिएगा कि कलर वाली mehndi ना लें, नेचुरल वाली mehndi लें। आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से mehndi कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने यहाँ करीब एक कप mehndi ली हुई है। इसमें मैं अब ऐड करूँगी अपना आंवला पाउडर। तो ये मैंने आंवला पाउडर जो था इसे मैंने खोल लिया है और इसको हम mehndi के हिसाब से मैं इसमें दो चम्मच के करीब आंवला पाउडर डालूंगी, इससे ज़्यादा मुझे नहीं डालना है। और बस मैं दो चम्मच के करीब इसमें अंदाजे से आंवला पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहो तो चम्मच और कप या कटोरी की क्वांटिटी के हिसाब से देख के भी डाल सकते हो।
तो बस ये दो चीज़ें मैंने इसमें मिक्स कर ली हैं। अब मैं थर्ड चीज़ इसमें जो डाल रही हूँ वो है हमारा हॉट वाटर। तो दोस्तों हॉट वाटर मैं इसलिए यूज़ करूँगी क्योंकि सर्दियाँ हैं और अगर आप चाहते हो कि आपको ज़ुकाम ना हो और जो mehndi की तासीर है वो ठंडी ना हो, तो उसके लिए हम यहाँ पर गर्म पानी करेंगे। मैंने पानी उबालने को चढ़ाया हुआ है, बॉयल करने को चढ़ाया हुआ है और इसके बाद इधर मैंने आंवले को और mehndi को पीस लिया है। पानी मेरा गर्म हो गया है, इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और हम mehndi को मिक्स करते जाएंगे। Mehndi का हमें एक अच्छा सा थिक सा पेस्ट बनाना है, बहुत ज़्यादा लिक्विड मत करिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा, क्योंकि mehndi जब ओवरनाइट आप इसे रखोगे उसके बाद फिर mehndi थोड़ी और थिक हो जाती है, तो उस हिसाब से आपको इसमें थोड़ा थोड़ा सा करके पानी डालना है। गर्म पानी डालने से क्या होता है, mehndi कभी भी आपको जाड़े में नुकसान नहीं करेगी। आप चाहो तो इसमें सरसों का तेल भी डाल सकते हो। अगर आप दही इस्तेमाल करते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि दही आप सर्दियों में इस्तेमाल ना करें। सर्दियों में आप इसमें सरसों का तेल डालें और सरसों का तेल डालने से क्या होगा, अगर आपको रूसी की प्रॉब्लम है तो वो नहीं होगी। और दूसरी चीज़ है जो आपका बालों में जो एक रूखापन आ जाता है, mehndi क्या करती है हमारे बालों को कंडीशनर तो करती है लेकिन हमारे बालों में जो नेचुरल ऑयल होता है ना वो हटा देती है। तो उसको हटाने के लिए आप इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालो और अब इसे हम ओवरनाइट यूं ही ढक कर रख देंगे। मॉर्निंग हो गई है दोस्तों और मैं आपको दिखाती हूँ mehndi का कलर। देख रहे हैं आप, mehndi जो है वो बिल्कुल ब्लैक हो गई है। कढ़ाई का जो ब्लैक कलर है वो पूरी mehndi में हमारी आ गया है दोस्तों। अब इसमें अब एक ख़ास, सबसे ख़ास इंग्रेडिएंट जो हम डाल रहे हैं वो है हमारा इंडिगो पाउडर। इंडिगो पाउडर एक नेचुरल, जैसे mehndi पत्तियों से बनती बनती है उसी तरह से इंडिगो पाउडर का भी एक पेड़ होता है, नील का पेड़ होता है, उसी पेड़ की पत्तियों से इंडिगो पाउडर बनाया जाता है और ये mehndi के साथ ही रिएक्ट करता है और आपका जो बालों का कलर है वो आपका ब्लैक और ब्राउन करने में हेल्प करता है। जो mehndi लाल रंग लाती है इंडिगो पाउडर यूज़ करने से वो mehndi का कलर ब्लैक, पहले तो धीरे धीरे ब्राउन होगा। आप इसको जब रेगुलर इस्तेमाल करोगे तो वो आपके बालों का कलर ब्लैक करने लगेगा। तो बस मैंने यहाँ पर इंडिगो पाउडर लिया है। तो यहाँ हमने जितनी mehndi ली थी उसका हमें आधे से भी कम भाग इंडिगो पाउडर का लेना। एक कप mehndi ली थी मैंने तो उसमें मैं करीब आधी कटोरी के करीब ही मैं इसमें इंडिगो पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहो तो मेज़रमेंट करके डाल सकते हो, मैं अंदाजे से डाल रही हूँ। तो बस आधी कटोरी के करीब मैंने इसमें इंडिगो पाउडर लिया है। इंडिगो पाउडर जो होता है वो कोई केमिकल नहीं है, आप बिल्कुल ये मत सोचिएगा कि ये कोई डाई कलर है। ये एक तरह का नेचुरल, जैसा आप, आपका हीना होता है, सेम उसी तरीके का नेचुरल एक पाउडर होता है और आप इसको आराम से इस्तेमाल कर सकते हो। इससे आपको किसी भी प्रकार की कोई भी एलर्जी वगैरह नहीं होगी। तो अभी हम इसमें डालेंगे पानी। तो इसमें मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक थिक सा पेस्ट बनाऊंगी और इस पेस्ट को हम अपनी mehndi में ऐड करेंगे।
इसमें आप थोड़ा थोड़ा सा ही पाउडर डालिए। इसका कभी कभी कलर पर्पल आएगा। आप ये मत सोचिएगा कि आपके बाल पर्पल कलर के हो जाएँगे। नहीं, आपके बालों का जो कलर है वो ब्राउन और धीरे धीरे ब्लैक ही होगा। इस तरह की जो mehndi मैं ये आपको जो तरीका बता रही हूँ, अगर आप इससे अपने बालों का कलर वापस, ब्लैक कलर वापस लाना चाहते हैं तो इसे अभी आप जैसे हफ्ते हफ्ते में आप इसे एक बार लगा रहे हैं और शुरुआत में आप इसे जैसे महीने में दो बार लगाइए, तीन बार लगाइए, उसके बाद हफ्ते में लगाना शुरू करिए। मतलब इस तरीके से आप इसकी धीरे धीरे से इसके लगाने का जो टाइम पीरियड है वो कम कर सकते हो। बट शुरुआत में इसे आपको थोड़ा सा इधर जल्दी जल्दी लगाना होगा ताकि इसका जो कलर है वो आपके बालों में अच्छे से ऐड हो जाए। उसके बाद आप इस थोड़ा सा टाइम पीरियड बढ़ा सकते हो, उसके बाद आप इसे यूज़ करोगे तो जो आपका कलर है वो वही ब्राउन और ब्लैक ही रहेगा, रेडनेस की तरफ नहीं जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, और थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। ये एक नेचुरल तरीका है, आपकी डाई की तरह ये तुरंत आपके बालों को ब्लैक नहीं कर देगा, इसलिए नेचुरल तरीके में थोड़ा सा पेशेंस रख के हमें उसे अप्लाई करना होता है। तो बस मैंने इसे ऐड कर दिया है अपनी mehndi में और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर मैं इसे अप्लाई करूँगी अपने बालों पर। बालों पर लगाने से पहले मैं आपसे ज़रूर कहूँगी कि आप अपने माथे के चारों तरफ, कान के आसपास वैसलीन ज़रूर लगा लें, इससे या ऑयल लगा लें। इससे क्या होता है, आपका mehndi का जो कलर है वो आपके फेस पर नहीं आएगा।
दूसरी चीज़ दोस्तों, हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपका जो mehndi है वो जब आप लगाएँ तो बालों को आपके क्लीन होना चाहिए, बाल आपका साफ़ होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप तीन चार दिन के गंदे बालों में mehndi अप्लाई करें तो कभी भी अच्छा कलर नहीं आएगा। जब भी mehndi लगाएं बाल साफ़ होने चाहिए, धुले हुए होने चाहिए। मैंने कल ही बालों में शैम्पू किया था और आज मैं बालों में mehndi लगा रही हूँ। मेरा चेहरा बड़ा खोखला टाइप का आपको लग रहा होगा, एक्चुअली में मैं सो कर उठी हूँ और बस थोड़े बहुत काम निपटाए हैं और उसके बाद मैंने सबसे पहले mehndi लगा ली है। मॉर्निंग के अभी बज रहे हैं सुबह साढ़े सात और मैं mehndi लगा रही हूँ क्योंकि मुझे mehndi लगाने के बाद बहुत सारे काम निपटाने थे। और mehndi आपको कम से कम तीन से साढ़े तीन घंटे रखनी चाहिए अगर अच्छा कलर चाहिए आपको। तो मैंने सोचा इसे मॉर्निंग में लगा लेते हैं और आप इसके बाद बाकी काम निपटाएंगे। इसलिए मेरे फेस की तरफ मत जाना, बालों की कलर की तरफ जाना, mehndi की तरफ जाना दोस्तों। तो बस मैं फटाफट से mehndi अप्लाई कर लेती हूँ। तो पहले मैं अपने आगे के ग्रे बालों में लगाऊंगी। Mehndi लगाने का ये वाला तरीका नहीं है सही, लेकिन मैं इसलिए लगा रही हूँ कि मैं मेरे आगे के जो बाल हैं वो ही ज़्यादा ग्रे हो गए हैं, पीछे के बालों में इतना ज़्यादा ग्रेनेस नहीं है, इसलिए मैं पहले आगे के बालों को कवर कर रही हूँ। बट आप मेरे mehndi के पहले के वीडियो देख सकते हो, उसमें mehndi लगाने के जो दूसरे तरीके हैं वो भी दिए हुए हैं दोस्तों। तो बस मैं आगे के बालों को कवर कर लूँगी और इसी तरीके से पूरे बालों में mehndi अप्लाई कर लूँगी। एक कपड़े की मदद से मैं साफ़ कर रही हूँ mehndi ताकि मेरे चेहरे पर mehndi नज़र ना आए। तो दोस्तों बस इस mehndi को अप्लाई करी करना है हमें, तो बस मैं फटाफट से इसे अप्लाई कर लेती हूँ। उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे मैंने इसे लगाया हुआ है।
तो दोस्तों, मैंने अप्लाई कर ली है mehndi, आप देख सकते हो mehndi मैंने पूरे बालों में अप्लाई कर ली और अभी मैं आ गई हूँ धूप में ऊपर छत पर बैठने, क्योंकि mehndi को थोड़ा सुखाना है और सर्दी बहुत ज़्यादा है। तो बस मैं अभी छत पर बैठी हूँ और अभी वॉश कर लिया है मैंने बाल, तीन घंटे मैंने mehndi को रखा था और उसके बाद मैंने बालों को वॉश कर लिया है। आप देख सकते हो मेरे बालों का जो कलर है वो रेड नहीं आया है बल्कि ब्राउन आया है और ब्राउन कलर ही मुझे अपने बालों पर चाहिए था। मैं जानती हूँ फ़र्स्ट टाइम में ये ब्लैक कलर नहीं आएगा बट ब्राउन कलर ही चाहिए था, रेड नहीं चाहिए था। मेरा जितना भी ग्रे हेयर था वो सारा का सारा कवर हो गया है, आप देख सकते हो। कान के पास के एरिया के पास मेरे ग्रे कलर थे, सारे बाल मेरे वो ब्राउन कलर के हो गए। मैं आपको पास से दिखाती हूँ अपने कान के पास के एरिया के बाल, ये देखिए आप देख सकते हो सारे मेरे ग्रे बाल जो थे वो कवर हो गए। तो बस दोस्तों इसी तरीके से आप भी ये वाला mehndi अप्लाई करिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसी लगी आपको ये वीडियो।